लेटेस्ट यूज अपडेट के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकॉन को दबाना ना भूले बिलपोर और टिसुआ स्टेशन के बीच पर चड़े नागराज की फूम फ़कार से रेल गाडियों की रफ्तार थम गई। कि एह घटना हुई उस वक्त अकालतक्त वहां से गुजर रही थी। ट्रेन थमी तो लोको पाइलट ले इसकी सूचना स्टेशन मास्टर को दी। करीब पाउन घंटे बाद टावर वैगन मौके पर पहुंचा। इसके बाद ट्रेनों का संचालन सामाने हुआ। लाइन में खराबी के चलते अकालतक्त, काट गोदाम लखनव एकस्प्रेस, बरेली बनारस, मुगल सुराय और दो गाडियों को रोक दिया गया। अकालतक्त एकस्प्रेस के लोको पाइलट ने बताया कि साप चिडिया को मारने के लिए लाइन पर लपका था। चिडिया खंबे के कोने में बैठी थी जो साप को देखते ही उड़ गई। साप लाइन की चपेट में आ गया और अपनी जान भवाब बैठा। ओ इचई लाइन पर साप लटका होने के बाद लाइन बार बार ट्रिप हो रही थी। हमने साप को बचाने की कोशिश की मगर वे पूरा जल गया। लाइन ट्रिप होने के कारण गाडियों का संचालन करीब एक घंटे रुका रहा। लाइन दुरस्त कराने के बाद ट्रेनों का संचालन दुबारा शुरू हो गया।